जी मेरे भाई, मेरे दोस्त, कैसे हो आप सब? आप सभी को मेरा सलाम and welcome to MK Cricket Tips YouTube channel. मेरे भाई, match number 39 Chennai versus Lucknow Super Giants, तमाम भंडर्स को मुबारक हो जिन्होंने कैश किया। इसके बारे में बात करेंगे मेरे भाई मज़ीद भी, मज़ीद कि हमारी टीम कौन सी थी इस मैच में, क्या था इस मैच में हुआ, तो वीडियो आप एंड तक देखिएगा। और स्पेशली ये जो वीडियो है वो है मैच नंबर जो है कल 40 खेला जाएगा। मेरे भाई आईपीएल में अभी कुछ ज़्यादा मैचेस नहीं बचते, समझ रहे हो, आधी से ज़्यादा हो चुकी है। तो मैंने कल भी समझाया था कि अगर अभी तक भी नहीं कमाया तो फिर कब कमाओगे मेरे भाई। मैच नंबर 40 दिल्ली वर्सेस मेरे भाई, मैच नंबर 40 Delhi versus Gujarat Titans, ठीक है। इस मैच के बारे में भी कंप्लीट प्रेडिक्शन के बारे में बात करेंगे, वीडियो आप एंड तक देखिएगा। उससे पहले मैच नंबर 39 की ही बात करते हैं जो कि अंडर 10 पैसे का जैकपॉट हुआ है। मेरे भाई कल मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, मैंने आपको वीडियो दोबारा उठा के देख लेना। मैंने आपको बोला था जो फर्स्ट बैटिंग है वो आपको एक अच्छा टोटल बनाते हुए भी नज़र आएगी और आपको वो अच्छे रेट पे मिलेगी आई, लेकिन जो चेज़ होगा वो जो भी टोटल होगा, अगर चेज़ होगा तो वो जैकपॉट चेज़ होगा, ठीक है। वीडियो अभी भी पड़ी होगी यूट्यूब पे, उठा के अच्छे से देख लो कि जो फर्स्ट बैटिंग करेगी वो अभी आपको अच्छे रेट पे मिलेगी, जो सेकंड बैटिंग अगर कर चेज करेगी तो वो जैकपॉट होगा। ये दो बातें बोली थी मैंने, याद है? दोबारा वीडियो देख लेना। अब इसी मैच की मैंने टेलीग्राम पे पोस्ट डाली कि भाई ये मैच ऑफर के साथ मैंने लगाया, टेलीग्राम पर फीस भी कम करके लगाया कि हंड्रेड बाय हंड्रेड इसका काम है। मैं जानता हूँ बहुत सारे लोगों को फीस देने में तकलीफ़ हो रही है। मैंने टेलीग्राम पे भी बोला है कि ऐसे समझ लो कि सोने की चिड़िया हाथ लगी हुई है आईपीएल में, मेरा मैच कोई इक्का दुक्का ही गलत जाए तो जाए, अदरवाइज़ गलत नहीं जाएगा। मैं इसलिए ओपन नहीं आ रहा, मुझे पता है मेरे फॉलोअर्स भी कम हो जाएंगे, मुझे सुनने वाले, क्योंकि हर कोई फ्री की टिप्पों के पीछे भागता है। लेकिन भाई आईपीएल में मैं भी हाथ बांध के बैठा हूँ, जिसको कमाना होगा, जिसको तलब होगी वो खुद मेरे पास आएगा, कमाओ, कम, जिसको पैसा कमाना है। जो सिर्फ बातें चोदेगा वो सिर्फ बातें ही सुनेगा चुत्ती हुई, और कुछ नहीं। तो मेरे भाई back to back jackpot cash, ये स्क्रीनशॉट आपको दिखा देता हूँ। लखनऊ मेरी टीम थी स्टार्टिंग से ही, पहला एंट्री करवाया था, बोला था जब भी चेन्नई फेवरेट मिले जैसे ही ढाई लिमिट प्लस करना लखनऊ पे। उसके बाद मेरे भाई 41 42 पैसे चेन्नई था, तब ढाई लिमिट और प्लस करवाया, ठीक है, पाँच लिमिट हो गई। इनिंग ब्रेक पर बोला पच्चीस छब्बीस चेन्नई है, दो लिमिट और प्लस करो लखनऊ पे, सात लिमिट प्लस करवाई नॉन कटिंग मैंने। कितनी? सात लिमिट मैंने इस मैच में प्लस करवाई है नॉन कटिंग बहन चोद, क्योंकि भाव एंड वाले ओवरों में जाके चेंज हुआ। सात लिमिट का पता है क्या होता है? अगर एक मैच एक लाख से खेलते हो ना, एक बैट आप एक लाख से करते हो तो सात लाख प्लस करवाया मैंने आपको। दस हजार से करते हो सत्तर हजार प्लस करवाया, मोटा प्लस करवाया सबको। तो अब भी आप सोचते हो यार कि यार मैं कोई चूतिया बना रहा हूँ WhatsApp का बोलकर, पेड ब्रॉडकास्ट का बोलकर, वो मेरे भाई काम देख रहा हूँ, माँ कसम काम देखो जाके। ये कोई फेक स्क्रीनशॉट नहीं है, मेरे पास आओ WhatsApp पे, मैं आपको दिखाऊं डाटा, लोगों का दिखाऊं कैसा काम किस किस को कैसे दिया है। यार थोड़ा सा थोड़ा सा समझो मेरे भाई, समझो थोड़ा सा बात को। तो अभी भी मैं बोल रहा हूँ कि अभी भी IPL के मैचेस तकरीबन बत्तीस तैंतीस मैचेस पड़े हैं, तीस से ज़्यादा मैचेस पड़े हैं। अगर कमाने का मन है, अगर कमाना है तो मेरे भाई आ जाओ, ये मैचेस सारे कमा के दूंगा, नाइन्टी परसेंट कमा के दूंगा। इंडिया से हो, पाकिस्तान से हो, कहीं से भी हो, पेड लिखकर WhatsApp पे मैसेज करो। WhatsApp का नंबर डिस्क्रिप्शन में भी है, कमेंट सेक्शन में भी पिन है, आकर ज्वाइन हो जाओ। बाकी एक्यूरेसी आपके सामने है कि नाइन्टी परसेंट से ऊपर जा रही है। मैच नंबर फोर्टी की बात करूंगा, दिल्ली वर्सेस गुजरात। दिल्ली के आ, क्या ही कहने, हाँ लास्ट मैच मार पड़ गई, आ, और लेकिन दिल्ली का हैदराबाद के अगेंस्ट जो काउंटर अटैक नज़र आया वो शानदार था। एक स्टेज पे लग रहा था कि बड़े आराम से दिल्ली कहीं चेज भी कर जाएगा, जिस तरह से फ्रेजर मैकगर्क मार रहे थे। और मैंने फ्रेजर मैकगर्क के बारे में बोला था कि दिल्ली को इसको खिलाना चाहिए, ये बहुत मारने वाला है, और बैक टू बैक वो फिफ्टी मार रहा है, कैसे मार रहा है आप सभी देख रहे हो। दूसरी तरफ Gujarat Titans की बात करूं, लास्ट मैच एक मतलब आसानी से जीत सकते थे, लेकिन थोड़ा सा मैच को फंसाया गुजरात ने, और लेकिन फिर आराम से चेंज चेस किया पंजाब के। तो पंजाब गुजरात का जो है ना, कभी हारना कभी जीतने का जो सिलसिला है वो मेरे भाई चलता जा रहा है, कंसिस्टेंसी नहीं है। अच्छा, कल का मैच दिल्ली के होम ग्राउंड पे होगा, ये भी एक हाई वोल्टेज मैच होगा मेरे भाई, ठीक है। और मुझे लगता है कि दिल्ली थोड़ा सा इम्पैक्ट ज़्यादा डाल सकती है। कोई फाइनल टीम नहीं है, मैं ये नहीं बोल रहा दिल्ली जीतेगा, गुजरात भी मेरे भाई बड़ी टीम है, बड़ी फ्रेंचाइज है और फॉर्म में भी है। तो मेरे भाई शुभमन गिल के बल्ले से कुछ स्पेशल कल नज़र आ सकता है आपको गुजरात की तरफ से, और दिल्ली जो है वो आपको वैसे डोमिनेट <laughs> करता हुआ नज़र आ सकता है। भाई ये मैच भी आपको WhatsApp पे मिलेगा, अगर मोटा माल कमाना है तो WhatsApp पे आ जाओ। बाकी फ्री टिप को फॉलो करना है, टेलीग्राम और यूट्यूब पे भी आ रही हैं टिप्स हर मैच की, तो इसको ज्वाइन करके रखो। अपना बहुत सारा ख्याल रखो, खुदा हाफिज़।